आधर नियत्यक जी और कॉंग्रेस का माँ भारती के प्रती प्रेम क्या रहा है भारत के वास्चियों के प्रती प्रेम क्या रहा है एक सच्चाई बड़े दुख के साथ मैं इस सदन के सामने रखना चाहतू ये पिड़ा वो नहीं समझ पाएंगे मैं दाव और तिसके चप्पे चप्पे पर घुमाऊंवा वेक्ति होती और राज निती में कुछ नहीं सा तब भी प्रेम पैर वहां गिस्ता सा मेरा एक एमोशनल एटेज्मेंट है उस खेतर के प्रती इनको अंदाज नहीं है मानिय अधिक जी मैं तीन प्रसंग आपके सामने लखना चाहता हूं और बड़े दर्द के साथ कहना चाहता हूं देश्वासी भी सुन रहे हैं पहली गटना पांच मार्थ 1966 पांच मार्थ 1966 इस दिन कॉंग्रेस ने मिजोरम में आसहाए नागरिकों पर अपनी वायू सेना के माद्यम से हमला करवाया था अरबा गंबीर विवाद हुआ था कॉंग्रेस वाले जवाब दे क्या वो किसी दूसरे देश की वायू सेना थी क्या क्या मिजोरम के लोग मेरे देश के नागरिक नहीं थे क्या क्या उनकी सुरक्षा ये भारत सरकार की दिम्मेवारी थीक नहीं थी पांच मार उनिशो चासट बाई उस सेना से हमला करवाया गया निर्दोस नागरिकों पर हमला करवाया गया और मानियत देख जी आज भी मिजोरम में पांच मार्श को आज भी पूरा मिजोरम शोक मनाता है उस दर्द को मिजोरम भूलनी पा रहा है कभी उन्होंने महरम लगाने की कोशिश नहीं किये खाव भरने का प्रयास तक नहीं किया है कभी उनको इसका दुख नहीं हुआ है और कॉंग्रेस ने इस सच को देश के सामने छिपाया है दोस्तों ये सत्या देश से उन्होंने छिपाया है क्या अपने ही देश में भायुसेना से हमला करवाना कौन था उसमाएं इंद्रा गांधी अकाल सक्त पर हमला हुआ है तो अजबी भी हमारी स्मृति में है उनको मिजोरम में उसके पहले यादत लग गई थी और इसलिए अकाल सक्त पर हमला करदे तक वो पहुचे थी मेरे ही देश में और यहां में उपदेद दे रहें अजबी देख जी नौर्सिश में वहां के लोगों के विस्वास की इनों ने हत्या किये वो गाव किसे ने किसी समस्या के रूप में उभर करके आते हैं कुनी के कार्णा में है अधन एक जी मैं दूसरी घटना के बड़न करना चाहता हूं और वो घटना है 1962 1962 का वो खौपनाक रेडियो प्रसारान आज भी शूल की तरह दौर से इसके लोगों को चूब रहा है पंडित मेरू ने 1962 में जब देश के उपर चाइना का हमला चल रहा था देश के हर कौने में लोग अपनी रक्षा के लिए भारत से अप्रिक्षा करके बैटेते उनको कोई मदद मिलेगी उनकी जान माल की रक्षा होगी देश बच जाएगा लोग अपने हादनों से लड़ाई लंडे के लिए मादान में उतरे हुए थे ऐसी विकटगड़ी में दिल्ली के शासन पर बैटे हुए और उस समय पर एक मातर जो नेता हुआ करते थे पंडित नहरून ने रेडियो पर क्या कहा था उन्होंने कहा था यह हाल करके रखता था उन्होंने वो प्रशारा आज भी असम के लोगों के लिए एक नस्तर की तरह चूपता रहता है और किस प्रकार थे उस समय है नहरू जी ने उन्हें अपने भाग्ये पर छोड़ जीने के लिए मजबूर कर लिया था यह हमसे हिसाब मांग रहे है आदर नियदक जी यहाँ चले गए लोहिया बादी यह उन्दुकों में भी सुनाना चाहता था जो लोग अपने आपको लोहिया जी का बारिश कहते हैं और जो कल सदन में बड़े उचल उचल करके बोल रहे था हाथ लंबे चोड़े करनी की कोशिच कर रहे था लोहिया जी ने नेरू जी पर गंबीर आरोप लगाया था और लोहिया जी ने कहा था अर वारोप था कि जान बुझकर नेरू जी नौर्थ इसका विकास नहीं कर रहे जान बुझकर के नहीं कर रहे था और लोहिया जी के शब्दत है ये कितनी लापरवाई वाली और कितनी खतरनाज बात है लोहिया जी के शक्त है ये कितनी लापरवाही लापरवाही वाली और कितनी खत्मराग बात है 30,000 स्क्वेर मिल से बड़े छेत्र को एक कोल्ड स्टोरेज में बंद करके उसे हर तरह के विकास से बंचित कर दिया गया है ये लोहिया जेने नहरु पर आरोप लगाया था कि नौर्थ इसके लिए तुम्हारा रवहिया क्या है ये कहा था नौर्थ इसके लोगों के रुदय को उनकी भावनाओं को आपने कभी समझ लिए कि कोशिश ने किये मेरे मंत्री परिशद के चार सो मंत्री रात्री निवास करके और अखेले स्ट्रेट हेड़कॉर्टर पर नहीं है डिस्ट्रिक के हेड़कॉर्टर अब मैं स्वैं 50 बार गया ये आकड़ा नहीं है सिरफ ये सादना है ये नार्दिस जप्रती समर पर है